दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में क्रेडिट सेल वाउचर के अगेंस्ट में ऑटोमेटिक कैश रिसिप्ट की एंट्री या फिर ऑटोमेटिक बैंक रिसिप्ट की एंट्री किस प्रकार से कर सकते हैं। क्रेडिट सेल यानी कि जब हमारे कस्टमर को हम उधार सेल करते हैं तो उस उधार सेल के अगेंस्ट में ऑटोमेटिक अगर हम चाहें भी इस वाउचर की जो पेमेंट है सेल वाउचर की जो हमने की उधार में सेल करी है उसका ऑटोमेटिक कैश रिसिप्ट वाउचर बन जाना चाहिए। अगर हमें बैंक के द्वारा पेमेंट रिसिप्ट होती है तो उसका automatic bank receipt voucher automatic create हो जाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको एक समझने के लिए हम सबसे पहले हमारे टैली के डे बुक पर चलते हैं और डेली बुक पे हमें एफ टू करने के बाद में आप देख रहे हो केवल हमें दो परचेज वाउचर की ही एंट्री यहाँ पर शो हो रही है। और जब हम एक हमारे कस्टमर को एक सेल वाउचर हम करके देखते हैं, इसके लिए वाउचर पर जाएंगे और हम जाएंगे एफ एट सेल वाउचर पे। तो जैसे कि हमारे पास एक कस्टमर है राजकुमार, और जैसे हम राजकुमार को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो उसके बाद हमारे से एक ऑप्शन पूछा जाएगा सेल टाइप का। अब इस सेल टाइप के आकर आपकी केस जो सेल है वो इसका जो पैसा आएगा वो आपको बैंक में रिसिप्ट हो रहा है या फिर कैश में हो रहा है या फिर ये एक्चुअल में ही क्रेडिट सेल है यानी कि वास्तव में उधार सेल है, तो आपको क्रेडिट सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए इस वाउचर के अगेंस्ट में आपको कैश रिसिप्ट हो जाती है तो ऑटोमेटिक कैश रिसिप्ट की एंट्री बन जाएगी, या बैंक के थ्रू अगर आपके पास पेमेंट आएगी तो ये बैंक के अंदर ऑटोमेटिक है जो आपका लेजर डेबिट हो जाएगा। तो हम एक एग्जाम्पल के लिए एंट्री इसके करके देखेंगे, बाद में हम आपको पूरा प्रोसेस इसका समझाएंगे भी इस ऑप्शन को लाने के लिए हमें क्या कुछ करना पड़ेगा। अब मान लीजिए आपकी जो सेल है वो बैंक के अंदर पैसा आ चुका है, तो आपको यहाँ से बैंक सेलेक्ट करोगे और बैंक में जाने के बाद एस बी आई बैंक को सेलेक्ट करोगे और उसके बाद में यहाँ पर सारी डिटेल्स भी, अगर आपने चेक के थ्रू पेमेंट करी है तो चेक का नंबर, उसके बाद में चेक की डिटेल, बैंक का नेम, उसका ब्रांच की डिटेल्स वगैरह सारी फिलअप करनी पड़ेगी। अब मान लीजिए हमें इसके जो पेमेंट है यू पी आई के थ्रू मिली है यानी कि गूगल पे वगैरह के थ्रू मिली है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं गूगल पे, और उसके बाद में जो डेट है, अब मान लीजिए जिस डेट को हमने सेल करी है उसी डेट में हमने शिफ्ट कर ली है। बैंक कौन सा है, यानी कि मान लीजिए उनका जो पेमेंट हमारे पास आई है ओ बी सी बैंक से आई है, ब्रांच हम डाल देते हैं एक बार RSNR, एंटर प्रेस करेंगे और इसके बाद हम स्टॉक आइटम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी हमने एक बार डाल दी एक पाँच सौ, और उसके बाद में जी एस टी लोकल की सेल है और उसके बाद में सी जी एस टी टैक्स और एस जी टैक्स। उसके बाद में सिंपल जैसे कि हम सेल की एंट्री करते हैं उसी टाइप की एंट्री हमें करनी है और उसके बाद में न्यू रेफरेंस रखते हुए इस वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे। जैसे हम एक्सेप्ट करेंगे तो हमारे पास एक ऑप्शन हमें दिखाई देगा क्रिएट बैंक रिसिप्ट, तो इस ऑप्शन को आपको यस करना है। तो यस करने के लिए हम वाई प्रेस करेंगे और उसके बाद ऑटोमेटिक आपके पास एक मैसेज आएगा भी auto bank receipt entry created successfully, enter press करेंगे। अब इस वाउचर का इफेक्ट कहाँ पे आया है, फिर जैसे हम वापस डे बुक पर चलते हैं और आप देख रहे हो एफ टू करके सारी वाउचर ओपन करेंगे तो आप देख रहे हो इस सेल के अगेंस्ट के अंदर पाँच सौ नब्बे रुपये की जो हमने सेल करी है उसके अंदर ये बैंक रिसिप्ट की जो एंट्री है वो ऑटोमेटिक ही आ गई है।
और इस एंट्री के ऊपर हम इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो राजकुमार का जो लेजर है वो क्रेडिट हो गया और एस बी आई बैंक है हमारा वो डेबिट हो चुका है। अभी जो अगेंस्ट रेफरेंस यानी कि जो एक नंबर इनवॉइस था हमारे पास उसी के अगेंस्ट में ये पेमेंट आ चुकी है। तो यानी कि इस तरीके से हम ऑटोमेटिक कैश रिसिप्ट की एंट्री कर सकते हैं और बैंक रिसिप्ट की भी एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा प्रोसेस जानने के लिए भी हम इस प्रकार की एंट्री ऑटोमेटिक किस प्रकार आ सकती है, तो वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, साथ पर ऑल पर क्लिक कर लेना, ताकि हमारी आने वाली टेली प्राइम सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले हमने अभी जो सेल वाउचर की एंट्री करी थी डेमो के लिए, उस वाउचर की और बैंक रिसिप्ट वाउचर को डिलीट करते हैं। डे बुक पर चलते हैं, एफ टू से सारी ट्रांजैक्शन ओपन कर लेते हैं। तो एक हमारा सेल वाउचर था, हम इसको एल्ट डी के साथ डिलीट करेंगे और जो बैंक रिसिप्ट की एंट्री है उसको भी डिलीट करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले एक कैश रिसिप्ट का वाउचर आपको क्रिएट करना पड़ेगा और एक आपको बैंक रिसिप्ट का वाउचर क्रिएट करना पड़ेगा। तो वाउचर को क्रिएट करने के लिए जैसे मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है तो आपको मैं प्रोसेस बता देता हूँ कि किस तरीके से तैयार करना है। आपको क्रिएट पर जाना है, वाउचर टाइप पर जाना है और यहाँ पर आपको कैश रिसिप्ट लिखना है। तो मैं एक बार आपको मॉडिफाई करके दिखा देता हूँ जो कि मेरे पास ऑलरेडी क्रिएट किए हुए हैं। तो मैं अल्टर पर जाऊँगा, वाउचर टाइप पर जाऊँगा और आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने दो वाउचर क्रिएट किए हुए हैं, बैंक रिसिप्ट और कैश रिसिप्ट। ये मैंने क्रिएट किए हैं जो जो कि बाय डिफॉल्ट टैली के साथ नहीं आ रहे। इंटर प्रेस करके आपको दिखाता हूँ तो सारी डिटेल आपको पता चल जाएगी। नाम आपको दे देना है क्रिएट में जाके बैंक रिसिप्ट का, और इसका जो वाउचर का जो सिलेक्शन रहेगा वो रहेगा रिसिप्ट का। और उसके बाद में एक्टिव this voucher type इसको आपको यस कर देना है। और बाद में आपके जो मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग का है वो आपको आप ऑटोमेटिक या फिर मैनुअली अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। इसी तरीके से जो हमने कैश रिसिप्ट का जो वाउचर क्रिएट किया है उसी को ही हमने अंडर अभी तक टाइप ऑफ वाउचर में रिसिप्ट रखा हुआ है और एक्टिव this voucher को टाइप को यस किया हुआ है। तो इस तरीके से आपको ये दो वाउचर है जो क्रिएट कर लेने हैं। तो दोस्तों अब ये जो ऑप्शन हमारे पास आता है जब हम सेल वाउचर में एंट्री इसकी करते हैं एफ एट में जाके, और एफ एट में जब हम कस्टमर का नाम हम शो करते हैं उसके बाद में ये सेल टाइप के बाद आपको ऑप्शन दिखाई देंगे कैश, बैंक और ये क्रेडिट। तो इस ऑप्शन के लिए हमें एक टी डी एल यूज करना पड़ता है। तो उस टी डी एल का जो नाम है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। उसके हम टी डी एल पर जाएंगे और जो टी डी एल ऑलरेडी मेरे पास अपलोड है उसका नाम है cash sale auto receipt two point zero का। तो ये आपको टेलीशॉप से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये ट्रायल के रूप में। तो ये मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। अपलोड करने का तरीका आपको मैनेज लोकल टी डी एल पर जाना है और उसके बाद में आपको वहाँ पर सारी लोकेशन बतानी पड़ेगी भी आपने जो टी डी एल फाइल को रखा हुआ है वो कौन से लोकेशन पर रखा हुआ है। जैसा कि मेरे सी ड्राइव के अंदर ये मैंने फाइल रखी हुई है तो मैंने सी ड्राइव से इसको यहाँ से प्रोसेस कराया हुआ है।
और वापस हम चलते हैं सेल वाउचर पर। तो जैसे हम सेल वाउचर पे जाएंगे, सिंपल आपको एफ एट की एंट्री प्रेस करनी है। तो दोस्तों अब इसका जो फ़ायदा हमें क्या मिलता है, भी कैश है, बैंक है या फिर क्रेडिट है। अब मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा कस्टमर है जो कि जी एस टी के अंदर रेगुलर मतलब पोजीशन के अंदर है, जो रजिस्टर्ड है। अब उसको आपको बी टू बी के अंदर भी आपको शो करना पड़ेगा आपके जी एस टी आर one में, क्योंकि आपको I T C show करवाना पड़ेगा। अगर आप मान लीजिए उस कस्टमर ने, उस पार्टी ने आपसे कैश में सेल करी है, तो आप अगर आप कैश के अंदर यहाँ पे पार्टी अकाउंट में अगर आप यहाँ पर आप कैश कर दोगे तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस पार्टी का जो नाम है वो जी एस टी आर के वन के अंदर बी टू बी में शो नहीं करेगा, क्योंकि वो कैश सेल माना जाएगा और उसको as a B to C का पार्ट मान लेगा। तो हमें चाहिए भी उस पार्टी की केस भी हमारे पास ऑटोमेटिक आ जाए और जी एस टी आर one के बी टू बी के पार्ट वन के अंदर भी उसका नाम है जो शो हो जाए। तो इसके लिए जैसे कि हमारे पास एक कस्टमर है राजकुमार, इसको हमने एज ए रजिस्टर्ड माना हुआ है रेगुलर और इसका जी एस टी नंबर हमने दिया हुआ है। तो आपको एक ध्यान ध्यान में रखना है, आपका जो maintenance balance bill by bill है उसका जो ऑप्शन है ये यस का रखना पड़ेगा, इसके बगैर ये टी डी एल है जो वर्किंग नहीं करेगा। उसके बाद में जैसा कि अब उसके बाद में सेल टाइप, जैसे सेल टाइप करेंगे तो इसका ऑप्शन ये आ जाएगा भी इस कस्टमर की जो पेमेंट आ रही है वो आपके पास बैंक में आएगी या फिर आप कैश के द्वारा रिसिप्ट करोगे या फिर एक्चुअल में ये क्रेडिट की ही सेल है, यानी कि उधार में ही सेल कर रहे हो, इसका पैसा बाद में आएगा। तो उस कंडीशन में हम इसको क्रेडिट सेलेक्ट कर लेंगे। अदरवाइज इसका पैसा ऑन the spot आपके पास साथ के साथ ही आ गया तो आप इसको कैश में रखोगे। जैसे कि हम इसको कैश करेंगे और यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम हम सेलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी हमने पाँच पीस कर दिया, मान लीजिए इसका छः सौ रुपये रेट हमने डाल दिया, लोकल की सेल है, और उसके बाद में सी जी एस टी टैक्स और S G S T tax, और इस तरीके से आपको इंटर प्रेस करनी है। सिंपल एंट्री आपको करनी है और यहाँ पर आपको न्यू रेफरेंस रखना है। अब न्यू रेफरेंस के अंदर आप अपना सेल का इनवॉइस नंबर आप दे सकते हो, जो इनवॉइस आपने इशू किया है, और उसके बाद में वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे तो एक्सेप्ट करते ही आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपने कैश रिसिप्ट के दौरान कर रहे हो तो क्रिएट कैश रिसिप्ट, अगर आपको ऑन the spot साथ के साथ करनी है तो आपको यस कर देना है, अगर आपके साथ के साथ नहीं करना चाहते तो आप इसको नो भी कर सकते हो। तो अब मेरे को अभी साथ के साथ करना है तो हम इसको इंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर ऑटोमेटिक इसका स्टेटस आ जाएगा अभी auto cash receipt enter created successfully, enter press करेंगे तो ये हमारा सेल का वाउचर क्रिएट हो गया है। और जैसे हम डे बुक पर जाएंगे तो डे बुक पर जाने के बाद आप देख रहे हो भी जो हमारे पास परचेज इनवॉइस थे और एक सेल का इनवॉइस, और उसी सेल के इनवॉइस के अंदर ये कैश रिसिप्ट है जो ऑटोमेटिक ही बन गई हमारी पैंतीस सौ चालीस रुपए की। अब अगर हम जी एस टी आर रिपोर्ट की अगर बात करें तो डिस्प्ले पर हम जाएंगे, जी एस टी रिपोर्ट पर हम जाएंगे और जी एस टी आर one को ओपन करेंगे, हम पीरियड सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप देख रहे हो हमने जो एक इनवॉइस है उसका नाम बी टू बी के अंदर शो हो गया और उसका कंपनी का नाम, उसका जी एस टी नंबर, सब कुछ जो कि हमें शो करवाना होता है वो सारी डिटेल आपको यहाँ पर शो करेगी। अगर हम इसके कस्टमर के लेजर की बात करें तो डिस्प्ले पर जाएंगे, अकाउंट्स बुक पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे और हमने सेलेक्ट किया राजकुमार। तो आप देख रहे हो यहाँ पे इसका जो बैलेंस है वो बिल्कुल बराबर है, क्योंकि एक हमने सेल करी थी उसके अगेंस्ट में ऑटोमेटिक है जो ये कैश की रिसिप्ट हो गई है।
अब उसके बाद में हम हमारे पास एक कस्टमर और है, उसकी अगर हम एंट्री करेंगे और उसका हम देखेंगे बैंक के थ्रू पेमेंट किस तरीके से रिसिप्ट होती है। तो वाउचर पर हम जाएंगे, सेल पर जाएंगे और इसकी कंडीशन हम विवेक सिंह को सिलेक्ट करेंगे। अब मान लीजिए इनकी जो पेमेंट हमारे पास यू पी आई के थ्रू यानी कि बैंक में आ रही है, जो वो चेक के थ्रू भी हो सकती है या फिर आपकी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हो सकती है। बैंक सेलेक्ट किया और उसके बाद में आपकी जो जो पेमेंट आ रहे हो या जो रिसिप्ट कर रहे हो कौन से बैंक में कर रहे हो। तो जैसा कि मैंने एक सिंपल एस बी आई बैंक का लेजर क्रिएट किया हुआ है, तो एस बी आई बैंक में आएगी और उसके बाद में वो सेम प्रोसेस है इसका, आपका यू पी आई का जो यू टी आर कोड वगैरह है या चेक के थ्रू पेमेंट करिए तो चेक का नंबर, उसकी डेट वगैरह, बैंक की डिटेल, सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप कर देनी है। जैसे मान लीजिए मेरे पास चेक आया तो मैं यहाँ पे सिक्स डिजिट का जो चेक नंबर है वो यहाँ पर मेंशन करूँगा और उसके बाद में जो डेट है उसकी डेट मेंशन करूँगा और उसके बाद में मान लीजिए मैंने लिख दिया यहाँ पे पी एन बी बैंक, यानी कि पी एन बी बैंक के थ्रू पैसा मेरे पास आ रहा है और ब्रांच है वो श्री गंगानगर। उसके बाद में स्टॉक आइटम की डिटेल, उसके बाद में क्वांटिटी जो भी हम डालेंगे, मान लीजिए वन थाउजेंड मैंने यहाँ पे डाल दिया। और इसके बाद में हमारी ये मान लीजिए आउट ऑफ स्टेट की सेल हमारी आई जी एस टी सेल है और इस कंडीशन में हम आई जी एस टी को सिलेक्ट करेंगे और न्यू रेफरेंस रखते हुए इस वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे। तो ये हमें एक मैसेज देगा क्रिएट बैंक रिसिप्ट का, इसको हम एक्सेप्ट कर देंगे और इसको भी एक्सेप्ट करेंगे। तो वापस हम डे बुक में जाएंगे तो डे बुक में हम जाके देखेंगे हमारा जो सेल का जो वाउचर नंबर है ग्यारह सौ अस्सी रुपये का, तो इस ग्यारह सौ अस्सी रुपये के अगेंस्ट में ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये की जो बैंक की रिसिप्ट है हमारी ये ऑटोमेटिक ही क्रिएट हो गई है। तो अब हम लेज़र देखें अगर पार्टी का, तो डिस्प्ले पर हम जाएंगे, अकाउंट्स बुक पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे और विवेक सिंह को सेलेक्ट करेंगे। तो आप देख रहे हो जो सेल की जितनी अमाउंट हमारी डेबिट है उतनी भी बैंक के थ्रू ये क्रेडिट भी हो गई है। अगर हम बैंक का लेजर देखें एस बी आई बैंक का, तो एस बी आई बैंक के अंदर ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये है जो विवेक सिंह के डेबिट हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम ऑटोमेटिक कैश रिसिप्ट और ऑटोमेटिक बैंक रिसिप्ट की एंट्री कर सकते हैं टी डी एल के थ्रू। तो टी डी एल आपने देख ही लिया है, दोबारा देखने के लिए आप जाएंगे टी डी एल पर जाएंगे और टी डी एल का जो नाम है वो cash sale auto receipt two point zero का है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।